हे नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे आपके चैनल पे At Mix में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि German shepherd लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कुछ उनके फ़ायदे के बारे में बताने वाला हूँ और जी किस लोगों को जो कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जिनको German shepherd नहीं लेना चाहिए वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बता दूं कि German shepherd एक अच्छा गार्ड डॉग है, एक अच्छा वॉच डॉग है और इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी होता है। अगर आप आपका बजट काफ़ी ज़्यादा कम है और आपका ऐसा लग रहा है कि आपकी सैलरी भी कम है, आप ज़्यादा डॉग के ऊपर खर्च नहीं कर सकते, तो ऐसे लोग जो है German shepherd को ना ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा जो खर्चा आता है वो उनके डाइट के ऊपर आता है कि उनके खाने के ऊपर। आपको उनका खाना जैसे कि मौसम के हिसाब से चेंज करना पड़ता है, वीकली चेंज करना पड़ता है, कभी कभार तो आपको दो या तीन महीने के बाद भी उसका खाना थोड़ा बहुत चेंजेस करना पड़ सकता है। साथ साथ में कभी कभार छोटी मोटी बीमारियाँ आती है, उसके ऊपर भी खर्चा थोड़ा बहुत आ सकता है। इसलिए अगर ज़्यादा जिन लोग के पास काफ़ी ज़्यादा कम बजट है, जिनकी सैलरी काफ़ी कम है और डॉग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा कम खर्चा कर सकते हैं, तो ऐसे जो डॉग ओनर होते हैं या फिर न्यू डॉग ओनर होते हैं, तो इसकी जगह पे आप दूसरे कोई डॉग ले सकते हैं। जैसे कि कोई आप मीडियम टू लार्ज वाले जो आते हैं कम प्राइस में वो ले सकते हैं, स्मॉल टाइप के डॉग ब्रीड ले सकते हैं। और दूसरा जिनको गार्ड डॉग वाला ऐसा नहीं चाहिए, जिसको वॉच डॉग नहीं चाहिए, जिनको ज़्यादा फ्रेंडली डॉग ब्रीड चाहिए कि काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली हो जाए। ऐसे तो German shepherd काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली भी है, बट अगर आपको ऐसे नहीं चाहिए, जो लॉन्ग हेयर वाला डॉग ब्रीड नहीं चाहिए, तो ऐसे लोग जो German shepherd को ना ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि उनके बालों के ऊपर भी आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा उनके बाल लंबे होते हैं, शाइनी होते हैं, तो इसमें आपको उनका लुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है उसके कारण, तो उसके बालों के ऊपर भी आपको ध्यान देना पड़ता है। ऐसा नहीं कि अगर आप एक बार डॉग लेते हो उनके बालों के ऊपर, उनके डाइट के ऊपर आपको ध्यान नहीं दोगे, खर्चा नहीं करोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेंगे, तो ऐसा नहीं। जिनके पास भी German shepherd है वो अपने डॉग के लिए काफ़ी ज़्यादा ध्यान देते हैं, उनके डाइट के ऊपर, खाने के ऊपर, उनके बालों के ऊपर। तो जिनके पास भी German shepherd है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा है, आप कैसे केयर करते हो, ताकि और लोगों को भी पता चले और वो भी अपने डॉग को ऐसे अच्छे से संभाल सकेंगे। दूसरा, अगर आपको एक अच्छा गार्ड डॉग चाहिए, अच्छा वॉच डॉग चाहिए और अगर फर्स्ट टाइम भी है आपका थोड़ा बहुत अच्छा खासा सैलरी पंद्रह हज़ार बीस हज़ार भी आपके पास है, तो आप उसमें से भी अच्छे से डॉग की केयर कर सकते हो। अगर पच्चीस हज़ार है तो भी ज़्यादा बेटर रहेगा, तो भी आप अच्छे से जो है डॉग की अच्छे से केयर कर सकते हो। दूसरा ये है कि और जो German shepherd को है at least two B H K three B H K house में रखो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप सोच रहे हो कि मैं one B H K house में उसे रख लूँ, अच्छे से केयर कर सकूँगा, तो उसमें दिक्कत प्रॉब्लम आ सकती है। जब उसकी साइज़ बड़ी होती जा रही है, जैसे कि एडल्ट होगा, दो साल का होगा, तीन साल का होगा, तो उसके हाइट बॉडी में आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा, तब काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी। और जो German shepherd के ऊपर आपको थोड़ा बहुत टाइम भी देना पड़ेगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि हमको हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं है और हम एक German shepherd लेके आए, तो आप ना ले तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि German shepherd को खेलना, बाहर जाना, घूमना पसंद है और डेली वॉक पे तो उनको ज़रूर से ले जाना पड़ता है। एक बार आप कोई डॉग को कम से कम पंद्रह मिनट अगर ले जाते तो चलो ठीक है, बट German shepherd एक ऐसा है जो उनके बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से कम से कम उसको पच्चीस मिनट या बीस मिनट का वॉक आपको सख्त ज़रूरत होती है। वीकली में इनको कभी कभार बाहर जाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो आपको उनको बाहर भी ले जाना पड़ सकता है।
German shepherd का प्राइस जो है पंद्रह हज़ार से चालू होकर अठारह हज़ार, बीस हज़ार तक भी जाता है। Single coat, double coat, heavy bone, ऐसे बहुत सारी कैटेगरी आती है, उस हिसाब से उसका प्राइस जो है तय होता है। तो ध्यान रखोगे अगर आपका जो बजट है वो पंद्रह हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में, तो आपको सिंगल कोट, डबल कोट आराम से मिल जाएगा। फीमेल आपको और भी कम प्राइस में देखने को मिल सकती है। बट अगर आपको एक हैवी बोन या विथ पेपर चाहिए तो उसके लिए कभी कभार आपको बाईस हज़ार, पच्चीस हज़ार भी आपको देना पड़ सकता है। अगर चैंपियन लाइन का आप चाहते हो या ले रहे हो, मदर फादर चैंपियन लाइन का इंपोर्ट करा रहे हो कोई बाहर से, तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज होता है, उसको आपको ध्यान देना पड़ सकता है। तो अगर आपके पास बजट है तो फिर आप ऐसे भी ले सकते हो, वरना आप नॉर्मल जो सिंगल कोट डबल कोट वाला भी ले सकते हो। सिंगल कोट लेके उसको कैसे हैवी बोन बनाए उसके ऊपर वीडियो बनाई है, आप जाके वो वीडियो देख सकते हो, ऊपर आई बटन में आपको मैं दे दूंगा। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हमारे घर में छोटे बच्चे हैं या फिर हमारे घर में छोटे बेबीज आने वाले हैं, तो हमें German shepherd लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले अगर आप German shepherd लाते हो तो आपको पता है, आप जैसे कि मंथ का लाते हो, पिस्तालीस दिन या साठ दिन का लाते हो, तब से उसको बेबीज़ के साथ, छोटे बच्चों के साथ, आपके घर के फैमिली के हिसाब से उनको घुल मिलाना चाहिए, तब जाके आगे जाके वो बच्चों के साथ भी काफ़ी अच्छे से रह लेते हैं। बहुत सारे ऐसे German shepherd है जो बच्चों की काफ़ी अच्छे से हिफाजत करते हैं, उनके ऊपर आँच भी आने नहीं देते। अगर आप घर पे कभी कभार छोटे बच्चे को रखते हो या फिर घर के रखवाली करने के लिए लाते हो तो भी German shepherd काफ़ी ज़्यादा वफादार डॉग ब्रीड है। वो चाहे कुछ भी हो जाए, अपन जो छोटे बच्चे हो या फिर अपनी फैमिली के प्रति काफ़ी ज़्यादा लॉयल रहता है, उसको भले भी चोट लग जाए बट अपनी फैमिली के लिए काफ़ी ज़्यादा लॉयल हो जाता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जैसे कि शो पीस में लाते हैं, जैसे कि आप बोलते हो देखा देखी में शो ऑफ करने के लिए, तो ऐसे लोग German shepherd ना ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं ऐसे जो German shepherd लेते हैं, बट जब उन केयर करने की बारी आती है, जब ध्यान देने की बारी आती है, जब पैसा खर्च होते हैं, तब वो German shepherd को किसी और को फ्री में दे देते हैं या फिर कैसे करके उनको कहीं पे भी छोड़ देते हैं। तो ऐसे लोग जो ना ले तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसमें क्या होता है German shepherd का जो साइकोलॉजी है सबसे काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, उसका माइंड काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है। ऐसे में वो खाना छोड़ देता है, वो सैडनेस रहता है और एक अंदर से वो डरा डरा लगता है। अगर आप किसी और को भी देते हो तो फिर उसके फैमिली में एडॉप्ट करना, उसके साथ रहना, उसको काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पड़ सकती है। तो ऐसे लोग डॉग, कोई भी डॉग German shepherd का कोई भी डॉग ना ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप एक अच्छे आपके साथ रखने के लिए लेते हो तो आप ले सकते हो। मैं अभी और एक बार आपको बता दूँ, उसके बालों के ऊपर खर्चा आएगा, उसके हेल्थ के ऊपर खर्चा आएगा, उसको मेंटेन रखने में खर्चा आएगा, और जैसे आप कभी कभार उसको बाहर ले जाते हो उसके ऊपर भी खर्चा आएगा। उसके साथ साथ आपको टाइम भी उसको देना पड़ेगा, उसके साथ खेलना पड़ेगा, उसको सोशलाइज करना पड़ेगा, खास करके उनको ट्रेन ज़रूर से करना पड़ेगा। और आपको बता दूं German shepherd most popular dog breed है, इसलिए हर जगह पे आपको आसानी से मिल जाएगी और मेल फीमेल की मीटिंग करने के लिए भी आपको डॉग मिल जाएंगे। आप फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम डॉग ओनर हो तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर एक से ज़्यादा डॉग रखना चाहते हो, फार्म हाउस से विलेज में जाते हो या फिर आप जैसे कि कोई फ्लैट में रहते हो two B H K three B H K house में, तो उसके लिए भी German shepherd काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो ऐसे लोग ले सकते हैं। बट जो केयर नहीं करना चाहते, खाली शो ऑफ करने के लिए लाते हो, उनके ऊपर ध्यान नहीं देना चाहिए, तो ऐसे लोग ना ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो गाइस आशा करता हूँ आपके सारे डाउट जो क्लियर हुए होंगे। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.